आगे बढ़ेंगे भारत के तीन पड़ोसी देशों से आने वाले गैर मुस्लिम विस्थापितों के लिए केंदर सरकार की और से नागरिक्ता संशोधन एक्ट लागू करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है तो नागरिक्ता मिलने की उमीद में जम कर आतिश बाजी भी की गई इन लोगों नी बस्तियों में दीपक जला कर अपनी खुशी का इसहार भी किया आभार जताते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्री ग्री मंत्री अमिट्शाक आभार जताते हुए कहा कि मानों आज हमें आजादी मिल गई है तो ये खुशीन के चहरों पर जश्ट मनाते हुए डूल नगाडों के साथ नाचते 1955 से चले आरे बारती नागिता कानून में आखिरकार संसोधन के साथ नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया पाक विस्तापित जो कहने में तो एक शब्द था लेकिन अफगारिस्तान, बांगलादेस और पाकिस्तान से आने वाले गैर मुस्लिम लोगों को बारत में वापसी के बावज़ूद भी नागिता पाने में कापित दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था ऐसे में देश की नेंदर मोधी सरकार ने इन लोगों की पीड़ा को सुना और आज उनके लिए एक नया नोटिफिकेशन जारी किया हम इन लोगों के साथ है जिन से बात करना चाहिए कि नया नोटिफिकेशन आ गया अब क्या रहत है आप लोगों के लिए देखें से भारत में रह रहे हैं आपको क्या सुविधाय मिली और क्या बढ़ पाएंगे जी सुविधायों को लेके देखें इसा है कि सिटिजन शिप नहीं थी तो बहुत सारी समय से आती बच्चों को एजुकेशन को लेके जैसे एडमिशन वगरा सरकारी स्कुल में नहीं हो पात कि नया कानून लागू हुआ आज से ऐसे में आपके बच्चों को मुल्बूत सुविधाय और एजुकेशन मिलेगा बिलकुल हम सबसे पहले तो आभार वेक्ति करते हैं पधार मंतरी नेरेर मोदी जी का अमीचा जी का और राजना सिंग जी का और पूरी बीजे भी सरकार क इनके से कानून लागू करने से हमारे बच्चों का एजुकेशन का मसला बहुत बड़ा प्राबलम था कहीं भी मेडिकल में हैं जितने भी लोग हैं उनको अब जल्द नागीता मिलने के लिए नया कानून लागू किया गया है इससे इनके चेहरों पर खुश्यों का माहूल देखा जा सकता है कैमरा सोगी सीव सिंग के साथ राकिश बार्दवाद जी मेडिया जोतपूर